दोस्तों अगर आपका खाना नहीं पच्छता है, ब्लोटिंग, एसी रीटी या फिर कॉंस्टिपेशन की शिकायत है, तो आपको अपने डायट्स में फाइवर रीच डायट जैसे की अंजीर या फिर खाने से पहले सैलेड्स का सेवन जरूर करना चाहिए. इसके अलावा आप शाम में भूनी हुई चीजें जैसे की बादाम, अखरोट, चना या फिर मुंफली का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि ये मोटे अनाज होते हैं, इसमें फाइवर भरपूर मातरा में होती है, और ये आपके डायजेशन हेल्थ के लिए अच्छा होता है. इसके अलावा आपको दीन में एक बार दही का सेवन जरूर करना चाहिए, क्योंकि दही प्रोबायटिक होता है, जो आपके गट्स के हिल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है, गट्स बैक्टिरिया को इन्हांस करता है, और डायजेशन को इंप्रूव करता है. लेकिन ध्यान रखें कि आपको दही में किसी प्रकार का चीनी या फिर नमक नहीं मिलाना है, आप दीन में एक बार ताजी दही का सेवन करें. दही का सेवन करना महिलाओं के लिए भी अच्छा होता है, क्योंकि ये विजाइनल पी एच को मिंटेन करता है. ऐसे ही और अधि को फॉलो करें.